प्लीज सब्सक्राइब माई चैनल एल हिट ता बेल आइकन ताकि आप कोई भी वीडियो में शना करें हेलो फ्रेंड्स आज हम बनाने जा रहे हैं आटे की पिन्नी और जिसमें की बहुत ही एनरजी होती है आटे की पिन्नी के लिए हमने यहां पर लिया है आटा जो की बड़े कप दो बड़े कपाटा है और यह काजू लिये हुए हैं और यह हम ने थोड़ा सब गहन लिया हुआ है ॏच यह हमने लिए हैं अ्करबूजी के बीज यहां पार डेसी घी लिया हुआ और यह हमने बूरा और आम सब से पहले चलते हैं हम चूली की तरफ कर यह हम सब से पहले डालें जोओzieh गी और यहां इसमसे पफेले हम यहां पर गोल्ड बूलेंगे और यहां पर हम गोल्ड दाल के देखते हैं कि अगे हमरा घी अच्छे से गरम हुआ है यह देखियमार भी गरम हो गया और में गोन अीजनि está ready यहां में सभी गूल्ड को एक साथ डाल रही हूँ और इनको में हलका गॉल्डन कलर तक होने तक भूने गी ओ ये देख्या हुमारा गॉंद्ध भून गया है तब मैं इसको ख़ड़ाई की बालनी कान में तक हुआता रही हुआरा है और अब में डालों दिसमें आटा और इसमें मैंने घी थोड़ा और मिला है क्योंकि आटे के अकोडिंग घी थोड़ा कम था और इसको अच्छे से मिला दूए और हम इसको अच्छे से भूनेंगे यह देखे हमारा आटा भून गया है और अब में इसमें डालूंगे अजवाइन जोके हमने एक चमिस ले हुए है और इसमें डालूंगे सोट पाउडर और इसको थोड़ा चला कि इसमें में सारे ड्राइफूर डाल दूँए यह सबसे पहले में डाल दूँए पदा में और खर्बूंचे के बीज गाज़, किसमिस, और युका हम अच्छे से मिला देए और रोन कढाई को चूले से उताग लेंगे पीस लेंगे अर यह आता इसके अंदर डाल देंगे घुड़ा बीज आए आए और यह जंदी ठंडा भी हो जाएगा और गोंद को भी हम इसमे मेख गोड़ को जाए बाए गाए जाए जो बारो कि आ आ इसमे ने लिएए गाए जाए आए कि यह देखे गोन नमने मिला लिया है और यह दिखने में बहुत अच्छा लग रहा है और इसको थोड़ा थिंडा होने देए इसके बाद हम इसने मीठा मिला देए यह हमारा जो मिक्सर है ठंडा हो गया अब हम इसमें मीठा डालेंगे मीठा अगर हमने दो कप आठा लिया तो दो कपी डालेंगे अगर आप कम मीठा काते हैं तो मीठा अपनी टेस्ट के अनुसार डालें अपन्समें घ्षक वी तो हम हमेला यह बताइ़ ओाएव मीठा तो करेंगे इसमें मीठे को अच्छे से मिक्स करेंगे इसमें देखे हमने मीठे अच्छे से मिला दिया और हम इसके लड़ बनाएंगे छुट छुटे हलके हलके हातों से हम लड़ बनाएंगे बनाएंगे अट कर समय मेंचे, ए्गी の बनाएंपब हाता लाओएंगे, गसा बहाईंगे, यागणा को बनाएंगे ज सक हमके इस एकाने करते हैं कि देखिए हमने आटे की पेनी बना की तयार कर दी है और यह सरदी में जादा अच्छी लगती है सरदी में ही इनको खाया जाता है यह हमारी आटे की पेनी बन के तयार है और हमारी इस रेशीपी को जरूर ट्राइ करें और यह सरदी में सिहत के लिए काफी अच्छे होते हैं इन्हें सरदी में जरूर ट्राइ करें अभी सरदी बाकी बची होई है तो आप भी इस रेशीपी को ट्राइ करें और हमारी वीडि झाल झाल